सुरक्षा के लिए मिशन शक्ति कार्यक्रम चला रही है। वहीं दूसरी तरफ Kushinagar में गैंगरेप पीड़िता न्याय के लिए दर दर भटकने को मजबूर है। एक महीने बीत जाने के बाद भी पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। कार्रवाई नहीं होने से परेशान परिजनों ने जनप्रतिनिधियों और ग्रामीणों के साथ थाने पर धरना दे दिया। तब जिले के आला अधिकारियों के कहने पर पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज किया है। पीड़िता का आरोप है कि 15 सितंबर को गांव के ही कुछ लड़कों ने उसके साथ गैंगरेप किया। गैंगरेप करने के बाद उसकी अश्लील फोटो सोशल मीडिया पर भी डाल दी, जिसे लेकर कई बार शिकायत भी की गई, लेकिन पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की है। तो Kushinagar का ये पूरा मामला है। एक महीने तक पुलिस ने कोई एफआईआर दर्ज नहीं की। न्याय के लिए गैंगरेप पीड़िता दर दर की ठोकरें खा रही है। तो आला अधिकारियों के कहने पर पुलिस ने अब एफआईआर दर्ज की है। Kushinagar का ये पूरा मामला, आरोपी ने गैंगरेप कर फोटो को वायरल भी किया था, पीड़िता ने यह आरोप लगाया। तो एक महीने तक पुलिस ने दर्ज नहीं की एफआईआर। तो थाने के बाहर परिजनों और ग्रामीणों ने जोरदार प्रदर्शन भी किया। आला अधिकारियों के कहने पर हालांकि पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है। आरोपी ने गैंगरेप करके फोटो को वायरल भी किया था, लगातार धमकी दे रहा था, जिसके बाद से ही पीड़िता पुलिस के चक्कर काट रही थी, लेकिन बावजूद उसके एक महीने तक पुलिस ने एफआईआर दर्ज नहीं की। Kushinagar का ये पूरा मामला है। थाने के बाहर परिजनों और ग्रामीणों ने जोरदार प्रदर्शन भी किया। उनका कहना है कि पुलिस की तरफ से लापरवाही की जा रही है, मामला दर्ज नहीं किया जा रहा, आरोपियों को बचाने की कोशिश हो रही है। और आरोपी ने गैंगरेप कर फोटो को वायरल भी किया था। तमाम ये आरोप पीड़िता ने लगाए हैं, उसके साथ गैंगरेप किया गया, लेकिन बावजूद उसके किसी तरह की।